हेलो गाइस, आज हम करने वाले हैं चैप्टर टू StructureOfAnAtom में पार्ट टेन वीडियो, जिसमें हम देखेंगे Numericals, क्योंकि अभी तक हमने पढ़ा है planck's quantum theory, उससे कुछ न्यूमेरिकल फॉर्मूलेज निकल के आए। अब हम उसके Numericals करेंगे, ठीक है, और कुछ पुराने न्यूमेरिकल फॉर्मूले हैं उनको भी एक बार याद करेंगे, और जो कि इसमें यूज़ होने वाले हैं, इसलिए हम सारे न्यूमेरिकल फॉर्मूले एक बार देखेंगे और फिर Numericals स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला न्यूमेरिकल फॉर्मूला है nu into lambda is equals to C. तो C is equals to lambda nu वाला फॉर्मूला हमने पढ़ा था, है ना, और इसको लिख सकते हैं nu is equals to C by lambda, है ना। अगर हम इसे इंटरचेंज कर दें तो ये बन जाएगा nu is equals to C by lambda, ऐसे भी लिख सकते हैं, है ना। और एक और फॉर्मूला है E, E is equals to, next formula है जो हमने अभी पढ़ा था planck's quantum theory में, ओके, कि एनर्जी जो होती है, energy is equals to N H nu, यानी कि N is number of photons, और एच जो होता है प्लैंक्स क्वांटम, जो planck's quantum theory निकली थी उससे जो प्लैंक्स कांस्टेंट था वो था हमारा एच, ठीक है। तो एच जो है हमारा प्लैंक्स कांस्टेंट है, और जो वी है वी एच न्यू, है ना, तो एन एच न्यू, न्यू है फ्रीक्वेंसी। तो ये हमारा फॉर्मूला निकला था, जिसको हम और लिख सकते हैं ई इज इक्वल्स टू, क्योंकि हमें पता है न्यू का फॉर्मूला क्या हो सकता है, और न्यू को हम लिख सकते हैं सी बाय लैम्डा। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया है, सी बाय लैम्डा कर दिया है न्यू की जगह। ये भी इसका फॉर्मूला हो सकता है, है ना। अब हम देखेंगे इसका नेक्स्ट फॉर्मूला जो हमने पहले पढ़ा था। हमने पढ़ा था काइनेटिक एनर्जी का थर्ड फॉर्मूला है काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो होती है एच न्यू, बट क्योंकि वो, अ, दो तरह से आती है तो हमने निकाली थी इसकी काइनेटिक एनर्जी का formula H nu minus H nu minus H nu naught. तो इसे हमने ब्रैकेट में लिख लिया है, एच को कॉमन लेके न्यू माइनस न्यू नॉट, है ना। H nu minus H nu naught होता है इसका फॉर्मूला, बट एच जो यहाँ पे कॉमन है तो इसे हमने एच ब्रैकेट में न्यू माइनस न्यू नॉट ले लिया है, है ना, ऐसे था। अब हम इसका देखेंगे नेक्स्ट फॉर्मूला। एक और फॉर्मूला था काइनेटिक एनर्जी का, जब हम न्यू को, अगर हम न्यू इस तरफ रख लें तो लैम्डा नीचे चले जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, सी बाई लैम्डा हो जाएगा। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा काइनेटिक एनर्जी का, एक और फॉर्मूला जो था वो है एच सी बाई लैम्डा। जब हम न्यू, न्यू की जगह लिखेंगे तो सी बाई लैम्डा होगा, और माइनस जब हम न्यू नॉट की जगह लिखेंगे तो ये हो जाएगा सी बाई लैम्डा नॉट, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला बना था काइनेटिक एनर्जी के लिए। अब हमारा एक और चीज़ है जो हमारे Numericals में यूज़ होगी, तो ये भी याद होना और पता होना दोनों बहुत ज़रूरी है, ठीक है। हमें पता है काइनेटिक एनर्जी जो है, एनर्जी एक फॉर्म में है ना, तो उसकी जो यूनिट है वो एक्चुअली जूल है, क्योंकि वो एनर्जी ही है। तो जूल में इसकी एनर्जी वन जूल, अगर सपोज करो वन जूल है तो वन जूल को हम एक और चीज़ लिख सकते हैं, वो है कूलम वोल्ट। तो वन जूल जो होता है वन कूलम वोल्ट के इक्वल होता है। तो हम ये कूलम वोल्ट क्यों पढ़ रहे हैं, इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, फिर आपको समझ में आ जाएगा।
और वन कूलम वोल्ट में जो यहाँ पे कूलम वर्ड है, कूलम जो होता है चार्ज के लिए होता है, ठीक है। तो यहाँ चार्ज की किसकी बात की जा रही है, ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के चार्ज की बात की जा रही है, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन में जो चार्ज होता है वो होता है one, one point six into ten से पावर नाइनटीन कूलम, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज जो होता है वो होता है one point six into ten से पावर माइनस नाइनटीन कूलम, ये होता है। और अगर हम वन जूल में वन कूलम की वैल्यू फिट कर दें तो क्या बन जाएगी वन जूल की वैल्यू, वन जूल यानी कि एनर्जी जो होगी इक्वल हो जाएगी किसके, वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। वोल्ट जो है एज इट इज रहेगा, वन कूलम में इलेक्ट्रॉन की वैल्यू आ जाएगी, तो इलेक्ट्रॉन की वैल्यू क्या आ जाएगी one point six into ten power minus nineteen, ठीक है। ये आ जाएगी अब वैल्यू वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की। वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की अगर कोई भी आपसे वैल्यू पूछे तो हमेशा याद रखना वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू होती है one point six into ten power minus nineteen coulomb volt, okay. क्योंकि कूलम तो उसकी यूनिट रहेगी ही और वोल्ट ऑलरेडी है, तो ये रहेगा one point six into ten power minus nineteen coulomb volt. Generally हमसे पूछा जाता है कूलम वोल्ट नहीं पूछा जाता है, हमसे पूछा जाता है वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू। वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू हमेशा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है one point six into ten is the power minus nineteen coulomb volt, okay. अब हम इसके न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला न्यूमेरिकल है calculate the energy of a photons of radiation having wavelength six thousand angstrom. तो हमें यहाँ पे बोला है कि हमें एनर्जी निकालनी है फोटॉन की, है ना, फोटॉन का है और एनर्जी का ही है, और इन्होंने कहा कि वेवलेंथ गिवन है इतना, तो यानी कि फॉर्मूला कौन सा लगेगा, ये दिमाग में फिट हो जाना चाहिए। ये आएगा पहले हमें गिवन वैल्यू लिख के, बट हमें अभी समझ में आ रहा है एनर्जी फोटॉन और वेवलेंथ साथ में है, तो ये लग जाएगा E is equals to H nu, ये वाला फॉर्मूला लगेगा। और फिर पहले सबसे पहले हमें क्या करना है, कभी भी न्यूमेरिकल स्टार्ट कर रहे हो तो हमेशा एक बार ध्यान रखना है, हमेशा लिखना है पहले गिवन वैल्यूज गिवन और फिर क्या कैलकुलेट करना है वो, और उसके बाद फॉर्मूला लिख के हमेशा सॉल्यूशन को, जो भी सॉल्यूशन आ रहा है उसको एक बॉक्स में एनक्लोज करना है, ठीक है। ये बात ध्यान रखेंगे तो कभी भी न्यूमेरिकल्स में बेफालतू में नंबर्स नहीं कटेंगे, ओके। तो गिवन वैल्यू में हमें पता है कि उन्होंने क्या बोला है, ये यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली है, वो है calculate the energy of a photon. A meaning होता है वन, है ना, तो वन यहाँ पे फोटोन का नंबर दे दिया इन्होंने, तो ये है फोटोन का नंबर यानी कि n is equals to one. और लैम्डा इन्होंने क्या दिया हुआ है, लैम्डा दिया है यानी कि वेवलेंथ, वेवलेंथ की यूनिट क्या होती है, लैम्डा, लैम्डा से सिंबल होता है उसका। तो ये गिवन है हमें सिक्स थाउजेंड एंगस्ट्रॉम। तो ये लिख लेंगे हम यहाँ पे। एंगस्ट्रॉम को अब हम क्या करेंगे, मीटर्स में कन्वर्ट करेंगे, ओके, क्योंकि ये वेवलेंथ है तो लेंथ को हमेशा अपने एसआई में रखना पड़ता है, एसआई है मीटर्स, तो हम एंगस्ट्रॉम को हम अगर मीटर्स में कन्वर्ट करेंगे तो one angstrom is equals to ten raise the power minus ten metres होता है। तो अगर ये सिक्स थाउजेंड एंगस्ट्रॉम है तो ये हो जाएगा six thousand into ten raise the power minus ten metres. और अगर ये थ्री जीरोस जो हैं यानी कि into ten raise power three है, इसको अगर हम ten raise power minus ten से माइनस कर दे तो बचेगा कितना, सिक्स। अगर हमें सिर्फ सिक्स के फॉर्म में चाहिए तो जो तीन जीरो हैं उसको अगर हम माइनस कर दे, है ना, टेन से, तो ये कितने आ जाएंगे, टेन से पावर माइनस सेवन, यानी कि सिंप्लीफाइड वेज में हम ऐसे लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा अब हमारा wavelength six into ten से पावर माइनस सेवन मीटर। अब हम कैलकुलेट क्या करना है, हमें इसमें एनर्जी कैलकुलेट करनी है। तो एनर्जी का फॉर्मूला क्या होगा, E is equals to H nu. E is equals to H nu में यहाँ पे न्यू तो नहीं गिवन है, है ना, हमें क्या गिवन है, लैम्डा गिवन है। तो हमें पता है न्यू का एक, एक और फॉर्मूला होता है, न्यू इज इक्वल्स टू क्या होता है, सी बाई लैम्डा होता है। सी की वैल्यू जो होती है हमेशा कांस्टेंट होती है, three into ten power eight, speed of light हमेशा कांस्टेंट, और लैम्डा में गिवन है तो हम, हमें न्यू के जगह अगर हम इसको वैल्यू को रख दें तो हमारा आंसर आराम से आ जाएगा। तो हम यही करेंगे, अब न्यू के जगह हम लिखेंगे सी बाई लैम्डा, तो सी बाई लैम्डा हमने रख दिया। तो अब ये वाला फॉर्मूला है, क्योंकि एन जो है इसमें एन की वैल्यू वन है, तो हम इस वाले फॉर्मूले को क्या लिख सकते हैं हम, एच सी बाई लैम्डा। तो ये हमारी पहली इक्वेशन बन गई। अब हम क्या करेंगे, फटाफट फटाफट वैल्यूज पुट करेंगे फर्स्ट इक्वेशन में और उसके बाद इसका आंसर निकालेंगे। Energy is equals to N, N तो हमें वन है, अब हमने इसकी किसकी वैल्यू पुट करेंगे, प्लैंक्स कांस्टेंट की। हमने जब planck's quantum theory पढ़ी थी तो प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू भी उसमें हमने पढ़ी थी, वो थी six point six three into ten power minus thirty four, ठीक है। तो six point six three into ten power minus thirty four होती है जूल सेकेंड, है ना। तो ये पढ़ा था हमने, और हमें पता है कि स्पीड ऑफ लाइट होती है three into ten power eight. अब हम लैम्डा की वैल्यू पुट करेंगे, लैम्डा की वैल्यू है six into ten raise power minus seven, जो कि है अपॉन में। अब इसे हम जब कैलकुलेट करेंगे, देखो सबसे पहले कैलकुलेट करने का ढंग क्या होना चाहिए, पहले ये जो ये, ये है टेन रेस्ट पावर में, इनको कैंसिल आउट कर लो, है ना। जब ये कैंसिल आउट हो जाएंगे आराम से, तब क्या होगा, सिर्फ रिमेनिंग वैल्यू बच जाएगी, ये कुछ वन अराउंड आ जाएगा, है ना। तो वैसे हम देख के ही इसका कुछ वन पॉइंट वन ऐसे आ जाएगा, और ये थ्री है तो three point three something answer ऐसे ही पता चल जा रहा है कि थ्री पॉइंट थ्री होगा, है ना। अब बची क्या वैल्यू, ये बस टेन रेस्ट पावर बचे और इनको हमें सॉल्व करना होता है, ठीक है। तो पहले क्या करेंगे हम, टेन रेस्ट पावर जो भी होगा सॉल्व करेंगे। देखो कैसे करेंगे, सबसे पहले थर्टी फोर में से सेवन माइनस कर लेना, है ना, क्योंकि ये जाएगा ऊपर, है ना, तो हमें इसे कैंसिल आउट करना पड़ेगा। और अब जो बच जाएगी वैल्यू उसको एट से माइनस कर देंगे तो नाइनटीन आ जाएगा, ten S power minus nineteen, क्योंकि एनर्जी की वैल्यू जो है, एनर्जी हमेशा उसकी जो यूनिट होती है वो होती है जूल। तो हमारा जो आंसर आया वो है three point three one five calculate करने के बाद into ten is the power minus nineteen joules. ठीक है, तो ये वाला इसका आंसर है। खुद सॉल्व करना पहले, उसके बाद सॉल्यूशंस को देखना, तब ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, calculate the energy of a mole of photons of radiation whose frequency is five into ten is the power fourteen hertz. ठीक है, तो पहले हमें ये पता है कि हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें एनर्जी कैलकुलेट करनी है किसकी, वन मोल। यहाँ फोटॉन्स का नंबर क्या दिया हुआ है, नंबर ऑफ फोटोन पता है हमें, यहाँ गिवन है वन मोल्स। ओके, और हमें क्या पता है इसमें फ्रीक्वेंसी पता है, frequency nu is equals to five into ten is the power fourteen hertz given है। अब इन वैल्यू से हम क्या निकाल सकते हैं, आराम से एनर्जी का फॉर्मूला लगाएंगे और हम निकाल लेंगे इसमें आराम से एनर्जी। तो एन पता है हमें वन मोल, और वन मोल को हम सिंप्लीफाइड वे में क्या लिखते हैं, कितने एटम होते हैं वन मोल में, six point zero two two into ten S the power twenty three. पिछले वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था, है ना, six point zero two two into ten S power twenty three atoms होते हैं एक मोल में। ओके, तो ये इसकी सिंप्लीफाइड वैल्यू होगी। अब हम क्या करेंगे, या फिर हम कह सकते हैं six point zero two two into ten से पावर ट्वेंटी थ्री, क्योंकि वो एटम होंगे, इतने एटम होंगे, है ना। तो ये क्योंकि हमें एटम के अंदर की ही चल रहा है सब कुछ, स्ट्रक्चर ऑफ एटम है ये, इतने एटम तो हमें इसमें क्लेरिफाई करने पड़ेंगे। वन मोल लेकर के वन से कैंसिल करके ये आंसर गलत आ जाएगा। ठीक है, तो इतने एटम्स वन मोल में होंगे। अब हमें न्यू गिवन है, न्यू है five into ten power fourteen hertz. अब हमें क्या कैलकुलेट करना है वो हम लिख देंगे, हमें एनर्जी कैलकुलेट करनी है। अब हमें फॉर्मूला पता है E is equals to N H nu, जो कि planck's quantum theory से आया है। तो अब हम क्या करेंगे, बस वैल्यू पुट करनी है और आंसर निकाल देना है। बस यहाँ पे ध्यान क्या रखना था इस क्वेश्चन में, वन मोल की वैल्यू, वन मोल की वैल्यू क्या होती है six point zero two two into ten से पावर ट्वेंटी थ्री। और अब हम एच की वैल्यू पुट करेंगे, एच होता है six point six three into ten से पावर माइनस थर्टी फोर, और फिर न्यू की वैल्यू जो होगी वो होगी five into ten से पावर फोर्टीन। ठीक है, अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे, इन सबको मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी आंसर आएगा वो होगा one ninety eight point nine zero. अब बस ये सॉल्व करने रह जाएंगे। ठीक है, थर्टी सेवन और माइनस थर्टी फोर, तो ये तो थ्री हो जाएगा, तो टेन से पावर थ्री बच गया जूल, क्योंकि एनर्जी है, है ना। अगर हम इसे और सिंप्लीफाइड वे में लिखें तो टेन से पावर थ्री यानी कि थाउजेंड, थाउजेंड को हम और क्या लिख सकते हैं, किलो, है ना। किलो क्या होता है, वन थाउजेंड होता है। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, one ninety eight point nine zero, ten से पावर थ्री नहीं लिखने हैं तो किलो जूल्स, सिंपल, क्योंकि किलो की वैल्यू होती है वन थाउजेंड जो यहाँ पे है, है ना। ऐसे भी लिख सकते हैं इसको, वैसे आपको ऐसे ही लिखना है तो कोई बुराई नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 100 watt bulb emits monochromatic light of wavelength 400 nanometer. Calculate the number of photons emitted per second by the bulb. तो इन्होंने बोला है कि एक 100 वोल्ट का बल्ब है, वॉट का, सॉरी, वॉट पावर की यूनिट है, है ना, पढ़ा होगा आपने। तो पावर की जो यूनिट होती है वो होती है वॉट। तो वॉट यहाँ पे पावर की जो यूनिट है वो है 100 गिवन है, और हमें बोला है यहाँ पे कि वो मोनोक्रोमेटिक यानी कि एक मोनो यानी कि सिंगल, ओके वन, और क्रोमा मतलब होता है कलर, तो वो सिंगल कलर की कोई लाइट दे रहा है जिसकी वेवलेंथ है 400 नैनोमीटर्स। तो यहाँ पे क्या गिवन है, वेवलेंथ गिवन है हमें, ओके वेवलेंथ गिवन है, और हमें कैलकुलेट क्या कहा है करने को, नंबर ऑफ फोटॉन्स। तो नंबर ऑफ फोटॉन्स हमें नहीं पता है, तो ये हमें कैलकुलेट करने हैं, और वो भी उन्होंने कहा है emitted per second by the bulb, यानी कि पर सेकेंड हमें कैलकुलेट करना है कि पर सेकेंड में कितने फोटॉन्स उसमें से निकलेंगे, पर सेकेंड में कैलकुलेट करना है। तो अब इसे कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, गिवन वैल्यूज़। गिवन वैल्यूज़ है, हमें पावर गिवन है, पावर का फॉर्मूला पहले, पहले पावर पता होनी चाहिए, पावर का ये वॉट जो होता है उसका यूनिट होता है, तो पावर हमें गिवन है 100 वॉट्स, ठीक है। तो अगर 100 वॉट्स गिवन है तो वॉट की एक और यूनिट होती है, वो होती है जूल पर सेकेंड, क्योंकि पावर जो होता है फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है, तो इसकी ये वाली जो यूनिट होती है जूल पर सेकेंड एनर्जी के सिमिलर है, है ना। तो जूल पर सेकेंड होती है, ओके, ऊपर, क्योंकि पावर जो होता है वो होता है एनर्जी पर यूनिट टाइम, है ना। तो ये हो जाएगा, एनर्जी जो आएगा वो आएगी जूल से, और नीचे पर सेकेंड है तो यानी कि सेकेंड, और ये ऊपर चला जाएगा तो ये जूल पर सेकेंड, ओके। तो ये ऐसे फॉर्मूला बन जाएगा इसका। तो हम इसकी हेल्प से, इसके फॉर्मूले की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। हमें इसमें क्या पता चल गया गलती से, क्योंकि हमें ये पता है कि वॉट की जो यूनिट होती है, क्योंकि ये भी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, तो ये भी क्या हो जाएगा जूल पर सेकेंड, क्योंकि पावर का फॉर्मूला हमने पढ़ा है, पावर का फॉर्मूला होता है जूल पर सेकेंड, यानी कि एनर्जी पर यूनिट टाइम। तो यहाँ पे energy per unit time formula हमें पता है, तो हम इसकी हेल्प से क्या करेंगे, हम निकाल लेंगे इसका टाइम। कैसे, क्योंकि एनर्जी जो होगी वो होगी ऊपर वाली, यानी कि 100, क्योंकि हमें ये पर सेकंड में है, है ना, नीचे पे क्या है पर सेकंड है, जूल पर सेकंड है ना इसका मीनिंग, तो पर सेकंड यानी कि टाइम कितना हो गया, तो टाइम हो गया इसमें 1 सेकेंड, तो टाइम हमें इसमें पता चल गया 1 सेकेंड, ठीक है। और एनर्जी क्योंकि ऊपर वाली होगी तो एनर्जी भी आ गई हमारी 1 जूल। अगर 1 सेकेंड होगी नीचे वाली वैल्यू तो ऊपर वाला क्या होगा 100, ओके। अब क्योंकि हमें निकालना है इसमें नंबर ऑफ फोटॉन्स, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बार ये देख लो, वेवलेंथ हमें गिवन है 400 नैनोमीटर्स, तो इसको भी हम एक बार कन्वर्ट कर लेंगे, ये तो कर ही लेंगे। नैनोमीटर जो होता है वो होता है ten S power minus nine metres, जब उसे हम मीटर्स में कन्वर्ट करते हैं तो four hundred into ten S power minus nine, जो दो जीरो हैं इसको अगर हम हटा लें, इससे माइनस कर लें तो ये वैल्यू क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी four into ten S power minus seven metres. अब हमें क्योंकि एन निकालना है तो हम इसमें वही फॉर्मूला यूज़ करेंगे और हम निकाल लेंगे अपना एन। हमें एक फॉर्मूला पता है वो है E is equals to N H C by lambda, क्योंकि यहाँ पे हमें वेवलेंथ गिवन है तो हम यही वाला फॉर्मूला लगाएंगे, है ना, न्यू वाला फॉर्मूला नहीं लगाएंगे। एनर्जी हमें इससे पता चल गई, एनर्जी पता चल गई ना, एनर्जी क्या पता चली, वन हंड्रेड जूल। जब क्या होगा, वन सेकेंड, हम टाइम को वन सेकेंड मान के चल रहे हैं क्योंकि हमें क्वेश्चन में यही कहा है कि सेकेंड जो है पर सेकेंड में हमें बल्ब की फोटॉन्स के नंबर्स निकालने हैं, तो हम टाइम को क्या मान लेंगे, वन सेकेंड। तो हर चीज़ जो होगी एनर्जी से लेकर कुछ भी वो वन सेकेंड में ही हो जाएगा, है ना, कन्वर्ट। तो अब क्या होगा, E is equals to one hundred joules. अब एन की वैल्यू तो हमें क्योंकि निकालनी है तो इसको ऐसे ही रख देंगे। एच की वैल्यू six point six three into ten से पावर माइनस थर्टी फोर और सी होता है थ्री इंटू टेन से पावर एट, ठीक है। और लैम्डा की वैल्यू क्या है, लैम्डा की वैल्यू है फोर इंटू टेन से पावर माइनस सेवन, तो ये जो माइनस सेवन है ये ऊपर चला गया है टेन से पावर प्लस सेवन में, ठीक है। तो ये प्लस सेवन करके ऊपर आया है। अब हम एन को जो है इस तरफ ले आएंगे और बाकी सारी वैल्यूज़ को इस तरफ ले आएंगे, तो वैल्यू क्या हो जाएगी, N is equals to hundred into four upon six point six three into ten से power minus thirty four into three into ten से power eight into ten से पावर सेवन। तो ये जो टेन से पावर्स हैं इनको एक बार सॉल्व कर लेंगे तो ये आ जाएगा टेन से पावर माइनस नाइनटीन और बचे सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री और थ्री, इनको हम क्या करेंगे, इंटू कर लेंगे और डिवाइड कर देंगे फोर हंड्रेड से, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। एन की वैल्यू यानी कि नंबर ऑफ फोटॉन्स हैं हमारे पास twenty point one into ten से पावर नाइनटीन फोटॉन्स जो है एक सेकेंड में निकल जाएंगे। सोचो इतनी बड़ी वैल्यू है, यानी कि टेन में जो है नाइनटीन जीरोज होंगे, इतने सारे फोटॉन्स जो है एक सेकेंड में निकल जाएंगे। जब बल्ब मोनोक्रोमेटिक लाइट यानी कि कोई भी एक कलर की लाइट है उसमें एक सेकेंड में इतने सारे फोटॉन्स निकल जाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे हम The threshold frequency of a metal is 7.0 to 10 to the power minus 14 second inverse. तो ये तो हमें गिवन है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी कि न्यू नॉट. ओके, सिंबल्स भी याद होने चाहिए साथ में। फिर हमें क्या कैलकुलेट करना है इसमें, kinetic energy of electron emitted when the radiation of frequency, जो फ्रीक्वेंसी होती है उस रेडिएशन की जो अब पास करेगी वो है ten point one point zero into ten से power fifteen second inverse hits this metal. ठीक है, तो इसमें हमें क्या करना है, सिंपली हमें गिवन है फ्रीक्वेंसी, ये है न्यू, ये है हमारे पास न्यू नॉट, और काइनेटिक एनर्जी हमें पता करनी है तो हमें इसका फॉर्मूला पता है, kinetic energy nu naught nu का एक रिलेशनशिप था पढ़ा हमने, वो हम इसमें देखेंगे।
तो न्यू नॉट की वैल्यू हमने लिख ली, न्यू की वैल्यू गिवन में लिख ली। अब हम क्या करेंगे, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला देखेंगे जो न्यू और न्यू नॉट के साथ है, ठीक है। तो kinetic energy is equals to H nu minus nu naught, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा है। अब इसमें क्योंकि हमें एच हमेशा पता रहता है, प्लैंक्स कांस्टेंट, इसकी वैल्यू होती है six point six three into ten से पावर माइनस थर्टी फोर, न्यू की वैल्यू है one point zero into ten से पावर फिफ्टीन माइनस न्यू नॉट की वैल्यू है seven point zero into ten से पावर फोर्टीन। अब हम क्या करेंगे, इस वाले को पहले माइनस करेंगे, क्योंकि ये वाला अगर माइनस हम सीधे सीधे करेंगे तो कभी माइनस नहीं होगा। तो इसमें हमें पहले क्या करना पड़ता है, कॉमन लेनी पड़ती है वो वैल्यू जो कम होगी। तो कम यहाँ पे है टेन इस पावर फोर्टीन, क्योंकि फिफ्टीन ज़्यादा है तो टेन इस पावर फोर्टीन कॉमन इसलिए लेंगे क्योंकि जो कम होगा वो दोनों जगह होगा, है ना। तो टेन से पावर फोर्टीन को बाहर ले लेंगे, ये टेन है, वन पॉइंट नहीं है, ठीक है। तो ten into ten is power fourteen बाहर ले लिया हमने। अब अंदर क्या बच जाएगा, यहाँ टेन इस पावर फोर्टीन अगर हम माइनस कर देंगे बचेगा क्या, सिर्फ टेन, है ना, क्योंकि फोर्टीन बाहर है, अंदर क्या हो जाएगा सिर्फ वन, यानी कि फिफ्टीन तब इनको ऐड करके हो जाएगा। तो अंदर बच गया टेन और इधर रह गया सेवन, ओके। तो सेवन, टेन माइनस सेवन जो होगा वो जगह थ्री, और ये बाहर था इंटू में, तो थ्री इंटू टेन से पावर फोर्टीन और six point six three into ten से power minus thirty four as it is नीचे आ जाएगा। इसमें हम क्या करेंगे, सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे और टेन एस से पावर माइनस थर्टी फोर को फोर्टीन से माइनस कर देंगे। फिर ये आंसर आ जाएगा के ई का, यानी कि kinetic energy is equals to nineteen point eight nine into ten से पावर माइनस ट्वेंटी जूल्स, ये आ जाएगा हमारा आंसर। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है the threshold energy of a photo electric emission from a metal is three point zero five six into ten से पावर माइनस फिफ्टीन जूल्स, यानी कि हमें यहाँ पे गिवन है थ्रेशोल्ड, थ्रेशोल्ड एनर्जी, यहाँ पे हमें फ्रीक्वेंसी नहीं गिवन है, यहाँ पे गिवन हमें थ्रेशोल्ड एनर्जी यानी कि E naught, E naught given है हमें फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन के लिए जो एनर्जी लगेगी, मिनिमम एनर्जी जिससे कि इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएं, वो है three point zero five six into ten से power minus fifteen joules. If light of wavelength, यानी कि अगर लाइट जो होगी वेवलेंथ की, और वेवलेंथ की वेवलेंथ गिवन है फोर थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, है ना, वेवलेंथ गिवन है हमें, is used the electron will be ejected और नॉट। तो इन्होंने कहा जब हमने लाइट, एक लाइट यूज़ की जिसकी वेवलेंथ फोर थाउजेंड एंगस्ट्रॉम थी, तो अब इलेक्ट्रॉन निकलेगा, इजेक्ट होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो क्योंकि हमें थ्रेशोल्ड एनर्जी पता है कि थ्रेशोल्ड एनर्जी एनर्जी से हमेशा क्या होना चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए वैल्यू, क्योंकि वो मिनिमम क्योंकि वो तो मिनिमम एनर्जी होती है जिससे कि इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो जाएंगे। अगर उससे भी कम हो जाएगी वैल्यू तो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं होगा। तो हमें बस इतना पता करना है इस क्वेश्चन में, क्योंकि हमें यहाँ पे वेवलेंथ पता है, यहाँ पे गिवन है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, E is equals to N H nu वाला फॉर्मूला लगाएंगे, एन को वन मान लेंगे और एच तो हमें पता ही होता है, और यहाँ पे लैम्डा गिवन नहीं है तो हम यहाँ पे फॉर्मूला लेंगे N H C by lambda, ठीक है। तो सी कांस्टेंट होता है, लैम्डा की वैल्यू गिवन है। तो यहाँ पे जो भी ई की वैल्यू आएगी, अगर वो ई नॉट से ज़्यादा आ गई तो हमारा जो इलेक्ट्रॉन है वो हो जाएगा इजेक्ट, और अगर कम आ गई तो इलेक्ट्रॉन होगा इजेक्ट बिल्कुल भी नहीं, तब इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं होगा। तो बस हमें क्या करना है, ई की वैल्यू निकालनी है, जिससे कि हमें पता चल जाएगा अगर ई नॉट से ज़्यादा है या कम है, उसके हिसाब से हमें पता चल जाएगा कि इजेक्ट होगा कि नहीं। तो पहले हम लिखेंगे ई नॉट की वैल्यू जो हमें क्वेश्चन में गिवन थी, तो three point zero five six into ten से पावर माइनस फिफ्टीन जूल्स, और लैम्डा में गिवन है four thousand into ten से पावर माइनस टेन। ओके, तो अब हम इसमें फॉर्मूला यूज़ करेंगे E is equals to N H C by lambda, N की वैल्यू वन, ठीक है, कुछ नहीं है तो वन, और एच की वैल्यू होती है six point six three into ten से पावर माइनस थर्टी फोर, सी का होता है थ्री इंटू टेन से पावर एट, इतना हमें हमेशा पता रहता है। और लैम्डा क्या है, लैम्डा हो जाएगा four thousand into ten से पावर माइनस टेन, इतना गिवन है। अब हम पहले क्या सॉल्व करेंगे, इनको six point six three into ten से पावर थ्री को पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं नाइनटीन पॉइंट एट नाइन, और बची हुई जो ये वैल्यूज़ हैं फिर इनको सॉल्व कर लेते हैं। जो नीचे टेन था इसको हमने ऊपर भेज दिया तो ये आ जाएगा प्लस टेन में। अब हो जाएगा नाइनटीन पॉइंट एट नाइन, अब इसको ऊपर वाले को हमने सॉल्व भी कर लिया है तो ये आ गया टेन पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है। तो ये हमने कैंसिल करा और ये तीन ज़ीरो थे इसको भी हमने क्या किया है, ऊपर भेज दिया है। ऊपर भेजने के बाद थ्री ये था तो ये भी क्या हो जाएगा, ये थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा तो माइनस थर्टी फोर करके थर्टीन आ जाएगा हमारा, और इनको माइनस करेंगे माइनस थर्टी फोर और थर्टीन और एट, है ना। ऐसे करके हमने यहाँ पे जो तीन ज़ीरोस थे उसको हमने ऊपर भेज दिया और नाइनटीन माइनस नाइनटीन इसका आंसर आ गया। तो ये फोर को जब हमने नाइनटीन पॉइंट एट नाइन से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो ये आ जाएगा हमारा four point nine seven into ten से पावर माइनस नाइनटीन। तो अब हम देखते हैं कि ये वाली वैल्यू जो है ई नॉट से ज़्यादा है कि कम है। तो ये है three point five six into ten से पावर माइनस फिफ्टीन। तो हमेशा ये ध्यान रखना है कि फिफ्टीन और नाइनटीन में से नाइनटीन ज़्यादा है तो ये ज़्यादा नहीं होगी ये वैल्यू, जितनी वैल्यू ज़्यादा माइनस होगी या ये माइनस या माइनस नाइनटीन है यानी कि बहुत कम वैल्यू है, ठीक है। हमेशा ये नहीं देखना है कि डिजिट लंबा है बड़ा है तो वो वैल्यू बड़ी हो जाएगी, उसके आगे अगर माइनस का साइन है तो वो उतनी ज़्यादा छोटी हो गई है, यानी कि जो ये ई है ये इससे छोटा है, ई नॉट से छोटा है, यानी कि अब इलेक्ट्रॉन जो होगा एम एजेक्ट नहीं होगा। तो ई जो है इससे स्मॉलर है किससे, ई नॉट से, तो electron will not be ejected. ये आपको क्वेश्चन के आंसर्स में लिखना है। एक लास्ट क्वेश्चन है, calculate the wavelength of a photon having energy of one electron volt. ठीक है, तो एक फोटॉन की हमें कैलकुलेट करनी है वेवलेंथ, ठीक है, और उसकी हमें एनर्जी गिवन है one electron volt. One electron volt की अभी हमने पढ़ा था कि वैल्यू होती है one point six into ten से पावर माइनस नाइनटीन जूल्स। ओके, तो ये हमने पढ़ा।
और हमने क्या देखा इसमें? इसमें हमने देखा कि इतनी एनर्जी होती है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की और हमें इसमें बस वेवलेंथ क्या करनी है कैलकुलेट करनी है और सिंपल फॉर्मूला लगा देंगे हम। पहले गिवन वैल्यू लिख लेते हैं। वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट को हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा one into ten power minus nineteen okay C V coulomb volt और एनर्जी है क्योंकि वन क्योंकि वन इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है तो ये one point six into ten power minus nineteen joules okay फिर आ जाएगा हमें क्योंकि लैम्डा निकालना है तो इसको टू कैलकुलेट में रख देंगे और उसके बाद हम इसका फॉर्मूला निकालेंगे। एच और ई और लैम्डा में कौन सा रिलेशन है? वो है E is equals to N H C by lambda N पता है यहाँ पे वन है एच की value six point six three into ten से पावर माइनस थर्टी फोर और सी होता है three into ten power eight upon lambda और ई हमें यहाँ पे पता है एनर्जी ऑफ़ इलेक्ट्रॉन फोटोन या फिर one point six into ten से पावर माइनस नाइनटीन ठीक है तो लैम्डा यहाँ पे गिवन है। लैम्डा हमें यहाँ पे क्या करना है? निकालना है, कैलकुलेट करना है तो ये इधर हम ले आएँगे। तो लैम्डा इधर आ जाएगा तो बाकी सारी वैल्यूज आ जाएँगी नीचे, यानी कि six point six three into ten से पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स ये कैलकुलेट करने के बाद आया है into three as it is minus thirty four और एट को जो है टेन से पावर एट इन दोनों को माइनस करने के बाद आया है टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स और नीचे ये क्योंकि ये नीचे चला जाएगा तो ये हो जाएगा one point six into ten से power nineteen minus nineteen as it is और इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे। कैलकुलेट ये मल्टीप्लाई करेंगे पहले इसको और फिर इसको इसको कैंसिल कर देंगे तो one point two four into ten से पावर इनको कैंसिल करने के बाद टेन इस पावर माइनस सिक्स आ जाएगा। इसको आप खुद करना तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। मैं ऐसे बताऊँगी तो ऐसे नहीं आएगा। पहले खुद ट्राई करना है हमेशा, उसके बाद नहीं समझ में आ रहा है तब इसको देखना है। ऐसे स्ट्रेटेजी होनी चाहिए आपकी, है ना? अब मैं कुछ क्वेश्चंस दे रही हूँ जो आप खुद करना, उसके बाद आपको ज़्यादा ये क्वेश्चंस क्लियर हो जाएँगे। जब आप ये खुद नहीं करेंगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि जब प्रैक्टिस करते हैं तब भी हम क्वेश्चन पेपर में अगर ऐसे क्वेश्चन आते हैं तब हम सॉल्व कर पाते हैं, क्योंकि अगर हमने प्रैक्टिस की है तभी हम उसे कर पाएँगे। तो ये कुछ क्वेश्चन है, इसे खुद कर लेना, ठीक है। सेम पैटर्न के आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन है और एक और है ये वाला क्वेश्चन, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। और ये वाली बात है इसमें थोड़ा अलग है तो मैं आपको एक बताना चाहती हूँ। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है इसमें वेवलेंथ गिवन है इसमें फोर थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, जो कि surface of caesium, caesium metal है, ठीक है। इसकी जो इलेक्ट्रॉन को देने की जो ताकत होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि आयनाइजेशन पावर जो होती है इसकी ज़्यादा होती है, तो इलेक्ट्रॉन्स को फटाफट एमिट करता है। तो हम जनरली फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट करते समय क्या करते हैं, ऐसे ही मेटल्स लेते हैं जो इलेक्ट्रॉन्स को जल्दी जल्दी निकालें। तो सीजियम मेटल था यहाँ पे, बस बोला हुआ है सिंपल हमें क्या करना है, एनर्जी निकालनी है। एनर्जी का फॉर्मूला पता है हमें क्या है, और यहाँ पे वेवलेंथ का भी लगाना है तो E is equals to N H C by lambda वाला फॉर्मूला सेम ऐसे ही लग जाएगा, है ना। और इन्होंने बोला है इसमें calculate the energy of photo electric emitted the critical critical wavelength of caesium is sixty six hundred and angstrom. Critical है यानी कि ये वाली जो वैल्यू है जिससे कि वो निकल जाए, इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे, वो वाली वैल्यू हमें गिवन है। तो हमें बस इसमें क्या पता करना है, एनर्जी पता करनी है। ये जो है, ये वाली जो वेवलेंथ गिवन है हमें, तो क्रिटिकल वेवलेंथ है, तो इसका क्या मतलब हो जाएगा, सिंपली यहाँ पे हो जाएगा क्रिटिकल वेवलेंथ यानी कि लैम्डा नॉट, ठीक है। तो मिनिमम जिससे कि क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन एमिट हो जाएगा, वो वाली वेवलेंथ, और ये वाली जो है सिंपल वेवलेंथ है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा कि कौन सा वाला एनर्जी का फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एनर्जी तो कही है, बट यहाँ पे निकालनी पड़ेगी आपको पहले काइनेटिक एनर्जी, और उसके बाद आपका आराम से आ जाएगा आंसर। तो क्योंकि सिर्फ काइनेटिक एनर्जी है जिसमें आप इस फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो क्रिटिकल मतलब है यहाँ पे कि जिसके, जिसके बाद जो है आप इलेक्ट्रॉन्स, मतलब इससे अगर कम हो जाएगा, है ना, इससे कम अगर वेवलेंथ होगी तो आपका इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेगा। ओके, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पे, ये है हमारे पास क्रिटिकल। क्रिटिकल जब भी आए इसका मतलब हो जाएगा ये होगा लैम्डा नॉट, यानी कि मिनिमम है जिसमें कि इलेक्ट्रॉन इमिट होगा, और ये वाला है, ये है नॉर्मल वेवलेंथ। ओके, तो हमें यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला यूज़ करना है, कोई भी यहाँ पे सिर्फ एनर्जी का ही है। तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है kinetic energy is equals to H C, तो ये वाला कॉमन हो जाता है, है ना। तो ये वाला फॉर्मूला तो हमने पढ़ा है H C by lambda, but यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी जो हमें दोनों की निकालनी है, तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा, H C by lambda minus C by lambda naught. कहाँ से आया ये formula, H nu minus H nu naught, वो वाले फॉर्मूले से आया है ये, है ना। तो वही वाला फॉर्मूला इसमें यूज़ करके H C by lambda minus F C H C by lambda naught. तो ये वाले में लैम्डा नॉट है हमारा क्रिटिकल वेवलेंथ, यानी कि सीजियम की सिक्सटी सिक्स हंड्रेड एंगस्ट्रॉम, और जो वेवलेंथ है नॉर्मल वाली वो यहाँ पुट कर देंगे, और बाकी सब पुट करके आप आराम से काइनेटिक एनर्जी इसको निकाल लेंगे, ठीक है। ये भी सिंपल तरह का है। तो आज के लिए ये सारे Numericals काफ़ी हैं। Thanks for watching.